Hello everyone, welcome to Prakriti classes. I hope you all are doing well. तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे हिंदी के पैसेज के बारे में, जो कि आपके एग्ज़ाम में पूरे पंद्रह नंबर के पूछे जाते हैं। पूरे पंद्रह नंबर के पूछे जाते हैं। बाकी पंद्रह नंबर की आपकी pedagogy पूछी जाती है। तो आज हम इन्हीं पंद्रह नंबर के पैसेज के बारे में पढ़ेंगे जो कि आपके एग्ज़ाम में हमेशा पूछे ही जाते हैं। अगर आपको पैसेज सॉल्व करना आ गया तो आपके पंद्रह नंबर कहीं नहीं गए। सेम ऐसे ही इंग्लिश में भी पंद्रह नंबर के आपके पैसेज पूछे जाते हैं और पंद्रह नंबर की आपकी pedagogy आती है। तो दोनों में लगभग सेम ही होता है। तो चलिए आज की क्लास स्टार्ट करते हैं। और जिन्होंने भी अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है वो कर लें, क्योंकि यहाँ आपको बिल्कुल फ्री कंटेंट प्रोवाइड की जा रही है। तो बाकी की भी प्लेलिस्ट बनी हुई है, तो आप जाकर देख सकते हैं जिन्होंने भी पहले की पहले की वीडियोस नहीं देखी हैं। जिन्होंने भी पहले की वीडियोस नहीं देखी वो जाकर हमारे प्लेलिस्ट में देख सकते हैं। तो चलिए बिना किसी देरी के आज की वीडियो स्टार्ट करते हैं। तो आज हम पढ़ेंगे हिंदी के पैसेज के बारे में, जिसमें से आपका कभी गद्यांश भी पूछा जाता है और कभी काव्यांश भी। तो आज हम पढ़ेंगे गद्यांश के बारे में। तो इसमें लिखा गया है कि नीचे दिए गए गद्यांश को ध्यानपूर्वक पढ़िए तथा पूछे गए प्रश्न के लिए सबसे उपयुक्त विकल्प का चयन कीजिए। आपको दो पैसेज दी जाएगी, उसमें से पहला या तो गद्यांश होगा और दूसरा या तो काव्यांश होगा, या कभी-कभी दोनों ही गद्यांश से ही पूछे जाते हैं या कभी-कभी दोनों काव्यांश से, लेकिन एक गद्यांश होता है और दूसरा होता है काव्यांश। तो आज हम पढ़ेंगे इसमें से गद्यांश के बारे में। तो इसमें लिखा गया है कि सबसे पहले आपको पूरे पैसेज को अच्छे से पढ़ना है, उसके बाद जो भी इसमें क्वेश्चंस दिए गए हैं उसी आधार पर आपको इन्हीं से उत्तर लेकर सही उत्तर में टिक लगाना होता है। तो इसमें लिखा गया है कि विद्यार्थी जीवन ही वह समय है जिसमें बच्चों के चरित्र, व्यवहार तथा आचरण को जैसा चाहे वैसा रूप दिया जा सकता है। यह अवस्था भावी वृक्ष की उस कोमल शाखा की भांति है जिसे जिधर चाहे उधर मोड़ा जा सकता है। पूर्णतः विकसित वृक्ष की शाखाओं को मोड़ना संभव नहीं है। उन्हें मोड़ने पर प्रयास करने पर वह टूट तो सकती है पर मुड़ नहीं सकती। छात्र अवस्था उस श्वेत चादर की तरह होती है जिसमें जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। फिर आगे इसमें लिखा गया है, सफ़ेद चादर पर एक बार जो रंग चढ़ गया सो चढ़ गया, फिर से वह पूर्व अवस्था को प्राप्त नहीं हो सकती। इसीलिए प्राचीन काल से ही विद्यार्थी जीवन के महत्व को स्वीकार किया गया है। इसी अवस्था में सुसंस्कार और सद्वृत्तियाँ पोषित की जा सकती है। इसीलिए प्राचीन समय में बालक को घर से दूर गुरुकुल में रहकर कठोर अनुशासन का पालन करना होता था। बेसिकली इसमें विद्यार्थी जीवन के बारे में बताया गया है और ये पैसेज आपके प्रीवियस ईयर के एग्ज़ाम में पूछा गया ही पैसेज है। अब आप देखेंगे कि इसमें क्वेश्चंस दिए गए हैं, कुछ सात आठ क्वेश्चंस दिए जाते हैं एक पैसेज में, वैसे ही दूसरे पैसेज में होता है। तो टोटल इसमें से टोटल पंद्रह नंबर के आपके पैसेज पूछे जाते हैं। तो आप देखेंगे कि सबसे पहले इसमें क्वेश्चन है, व्यवहार को सुधारने का सर्वोत्तम समय कौन सा है। तो आपको पैसेज से ही इसका आंसर निकालना है। तो इसमें क्वेश्चन में ये पूछा गया कि व्यवहार को सुधारने का सबसे सर्वोत्तम समय कौन सा है। तो आप देखेंगे कि पैसेज में इसमें छात्रों के बारे में ही दिया गया है। तो इसमें लिखा गया कि विद्यार्थी जीवन ही वह समय है जिसमें बच्चों के चरित्र, व्यवहार तथा आचरण को जैसा चाहे वैसा रूप दिया जा सकता है। तो इसमें पहले ही पॉइंट में ये लिखा गया कि विद्यार्थी जीवन, तो इसमें ऑप्शन में दिया भी गया होगा कि छात्र अवस्था, सेम वैसा ही शब्द यूज़ नहीं किया जाता, थोड़ा बहुत अलग रहता है, जिसे आप अपने विवेक से आंसर लेकर उसका उस क्वेश्चन का आंसर निकालेंगे। तो प्राचीन काल तो इसमें लिखा ही नहीं गया है, पूर्व अवस्था भी नहीं लिखा गया है, विकसित अवस्था भी नहीं लिखा गया है। तो व्यवहार को सुधारने का सबसे सर्वोत्तम समय कौन सा होता है? छात्र अवस्था। तो क्वेश्चन को पढ़कर भी आप इसका आंसर इजीली निकाल सकते हैं। तो इस प्रकार से इसका आंसर हो जाएगा छात्र अवस्था। फिर इसमें दूसरा क्वेश्चन दिया गया है, छात्र अवस्था की तुलना विकसित पेड़ से करना क्यों कठिन नहीं है। तो इसमें ऑप्शन दिए गए हैं, पेड़ की शाखा टूट जाती है, शाखा तक आसानी से नहीं पहुंचा जा सकता, शाखाएं बहुत भारी होती है या विकसित पेड़ की शाखा मुड़ नहीं पाती। तो आप देखें कि इसमें लिखा गया है छात्र अवस्था की तुलना विकसित पेड़ से करना क्यों कठिन नहीं है। तो आप पैसेज में जाकर देखेंगे, पैसेज में लिखा गया है, तो आप देख सकते हैं कि इसमें यहाँ पर लिखा गया है कि पूर्णतः विकसित वृक्ष की शाखाओं को मोड़ना संभव नहीं है, उन्हें मोड़ने पर का प्रयास करने पर वह टूट तो सकती परंतु मुड़ नहीं सकती। तो यही आंसर इसमें लेना है आपको। तो इसमें ये लिखा गया है कि छात्र अवस्था की तुलना विकसित पेड़ से करना क्यों कठिन नहीं, तो इसमें ये लिखा गया है कि विकसित पेड़ की शाखा मुड़ नहीं पाती, यही आंसर इसमें सही हो जाएगा। पेड़ की शाखा टूट जाती है कहीं पर भी नहीं लिखा गया है, शाखा तक आसानी से पहुंचा जा सकता है ये भी कहीं नहीं लिखा गया है, शाखाएं बहुत भारी होती है ये भी कहीं नहीं लिखा गया है। तो आप नेगेटिव ऑप्शन में भी एक पॉजिटिव आंसर लेकर इसका आंसर सही लगा सकते हैं। इस तरीके से अगर आप पैसेज सॉल्व करेंगे तो आपके पंद्रह नंबर कहीं नहीं गए हैं। फिर इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, छात्रों को गुरुकुल में क्यों छोड़ा जाता है।
उनमें संस्कार और सद और सद्वृत्तियाँ पोषित के लिए छोड़ा जाता है। घर के काम करना सीखे, विद्यार्थी जीवन का महत्व स्वीकार हो या घर में संस्कार देना संभव नहीं था। तो छात्रों को गुरुकुल क्यों छोड़ा जाता था? तो इसमें आंसर कौन सा आएगा ये आपको देखना है। तो इसमें ये लिखा गया है कि इसी अवस्था में सुसंस्कार और सद्वृत्तियाँ पोषित की जाती, इसीलिए प्राचीन समय में बालक को घर से दूर गुरुकुल में रहकर कठोर अनुशासन का पालन करना होता था। तो यही आंसर इसमें सही हो जाएगा। तो आप देखेंगे कि छात्रों को गुरुकुल में क्यों छोड़ा जाता था, तो उनमें संस्कार और सद्वृत्तियाँ पोषित करने के लिए उन्हें गुरुकुल में छोड़ा जाता था। घर के काम सीखने के लिए नहीं छोड़ा जाता था। विद्यार्थी जीवन का महत्व स्वीकार हो ये भी नहीं है। घर में संस्कार देना संभव नहीं था ये भी नहीं। तो आंसर इसमें ऑप्शन नंबर वन इसमें सही हो जाएगा। फिर हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। तो इसमें नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, छात्र अवस्था सफ़ेद चादर के समान होती है क्योंकि छात्र अवस्था में सफ़ेद चादर दी जाती है। यह ऑप्शन तो देखकर ही गलत लग रहा है। सफ़ेद चादर जल्दी मैली हो जाती है, ये भी आंसर नहीं हो सकता। जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। छात्रों में विरोध करने की भावना नहीं पनपती, तो ये भी आंसर नहीं हो सकता। तो इसमें इसका आंसर होगा जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। अब आगे चलकर हम इसका आंसर इसमें से भी देख लेते हैं कि छात्र अवस्था सफ़ेद चादर के समान क्यों होती है। तो पूरा पैसेज पढ़ने के बाद आप देखेंगे कि छात्र अवस्था उस सफ़ेद चादर की तरह होती है जिसमें जैसा प्रभाव डालना हो डाला जा सकता है। तो यहीं पर इसका आंसर लिया गया है। तो इस प्रकार से ये आंसर इसमें सही हो जाएगा। इस प्रकार से आप इसका आंसर निकाल सकते हैं और इसके सही आंसर तक पहुंच सकते हैं। तो इसमें इसका ऑप्शन नंबर थर्ड ही सही हो जाएगा। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे चलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है, विद्यार्थी जीवन की तुलना किससे की गई है? गुरुकुल के बालक से, वृक्ष की भावी को, कोमल शाखा से, या फिर विकसित वृक्ष की शाखा से, या छात्र अवस्था से। तो ऊपर में ही लिखा गया है कि विद्यार्थी जीवन की तुलना की गई है। सबसे पहले लाइन में ही लिखा गया था कि यह अवस्था उस वृक्ष की कोमल शाखा की भांति है जिसे जिधर चाहे उधर मोड़ा जा सकता है। तो यही इसमें इसका आंसर हो जाएगा कि विद्यार्थी जीवन की तुलना किससे की गई है, वृक्ष की भावी कोमल शाखा से। तो इस प्रकार से ये क्वेश्चन नंबर फाइव का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर टू, वृक्ष की भावी कोमल शाखा से विद्यार्थी जीवन की तुलना की गई है। फिर हम आगे चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विकसित विशेषण बना है। अब इसमें से कुछ ग्रामर के भी क्वेश्चंस पूछे जाते हैं जो कि पैसेज से ही आते हैं, तो आपको बेसिक ग्रामर की जानकारी होना ज़रूरी है, तभी आप ग्रामर के दो तीन क्वेश्चन जो आते हैं उसे आप बना पाएंगे। तो विशेषण किससे बना है? जो विकसित होता है, विकसित जो शब्द दिया गया है वो किस विशेषण से बना है? तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा संज्ञा से। फिर हम नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दिया गया है कि गुरुकुल में रहकर कठोर अनुशासन का पालन करना होता था, प्रयुक्त वाक्यांश में विशेषण कौन सा होगा? तो फिर से इसमें ग्रामर से ही क्वेश्चन लिया गया है, तो इसमें इसका आंसर हो जाएगा कठोर। फिर लास्ट क्वेश्चन दिया गया है, व्यवहार का संधि विच्छेद कौन सा होगा? तो विधन अवहार, व्यधन अवहार, व्यधन आहार या व्युधन अवहार। तो इसमें से इसका आंसर हो जाएगा विधन अवहार। व्यवहार का सही संधि विच्छेद हो जाएगा विधन अवहार। तो फ्रेंड्स, आप देखेंगे कि इस प्रकार से आपके पैसेज पूछे जाते हैं जो कि बहुत ही आसान होते हैं। अगर आपने पैसेज में अच्छे से अपनी कमांड पकड़ ली तो आपके पंद्रह नंबर कहीं नहीं गए और पंद्रह नंबर की pedagogy भी बहुत ही आसान पूछी जाती है। तो हिंदी लैंग्वेज एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसमें या आपने कोई भी लैंग्वेज ली हो तो सभी में सेम ही टॉपिक होते हैं और पंद्रह नंबर के पैसेज सभी लैंग्वेज में पूछी जाती है। तो इस प्रकार से आपका पैसेज का पोर्शन यहाँ कंप्लीट होता है। तो यही इसी प्रकार से आपको सारे पैसेज सॉल्व करने हैं। बाकी की वीडियोस के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। यहाँ पर आपको बिल्कुल फ्री कंटेंट प्रोवाइड की जा रही है। CTET की जो भी तैयारी कर रहे हैं वो हमारे चैनल से जुड़ जाइए। और जिन्हें भी वीडियो पसंद आई हो वीडियो को लाइक एंड शेयर कर दीजिए। वीडियो को लाइक एंड शेयर कीजिए और अपने दोस्तों में भी इसे शेयर कीजिए। मिलते हैं ऐसे ही नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you and take care.